Hello everyone, guys, welcome to Engineers Adda. I hope you all are good. Myself Rajat Singh. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो SSC JE का फाउंडेशन बैच जो हम लेकर आ रहे हैं उसका पूरा का पूरा शेड्यूल, पूरी की पूरी प्लानिंग, किस तरीके से कौन सा सब्जेक्ट किसके बाद कंप्लीट कराया जाएगा, साथ साथ में technical as well as non technical. तो जितने भी स्टूडेंट हैं, जितने भी स्टूडेंट यहाँ पे इस वीडियो को देख रहे हैं, सबको वन बाय वन करके क्लियर कर रहा हूँ कौन सा सब्जेक्ट स्टार्ट हो रहा है और किस सब्जेक्ट के बाद कौन सा सब्जेक्ट अलाइन किया गया है, कितने आवर्स की क्लासेस होंगी, एवरीथिंग। तो ज़रूर देखिएगा इस वीडियो को। जितने बच्चे पेड बैचेस में पढ़ना चाहते हैं वो इस बैच को ज्वाइन भी कर सकते हैं। चौदह जनवरी, यहाँ पे जैसा आप डेट देख सकते हो, फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी को स्टार्ट हो रहा है गाइज, राइट। चौदह जनवरी को ये बैच स्टार्ट हो रहा है। अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन के एप्लीकेशन पे अवेलेबल है, राइट। फाउंडेशन बैच है SSC JE को टारगेट रखते हुए, और चूंकि आपको पता है कि SSC JE के एग्जामिनेशन में काफ़ी टाइम है, इसलिए इस बैच की लेंथ भी रखी गई है लगभग पाँच से छः महीने की। तो फाइव टू सिक्स मंथ का प्रॉपर प्लानिंग आपको डिस्कस करने जा रहा हूँ। इनफैक्ट फाइव मंथ की है, फाइव मंथ का बैच है। पाँच महीने में आपकी कंटिन्यूअस क्लासेस मिलेंगी आपको टेक्निकल और नॉन टेक्निकल की। फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, यानी कि अब आज बारह तारीख हो गई, दो दिन बाद से ये बैच स्टार्ट हो रहा है। जिन बच्चों को ज्वाइन करना होगा फर्स्ट क्लास से आप ज्वाइन कर सकते हैं। अभी आपके पास टाइम है दो दिन का, इन दो दिनों में ज्वाइन कर सकते हैं। किसी भी स्टूडेंट को अगर ये बैच परचेज करना हो, वाई टू नाइन थ्री ये कूपन कोड लगाओगे, इसमें डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। बैच की प्राइस जो है बहुत ज़्यादा दिखाई देगा, लेकिन आपको जैसे ही ये कूपन कोड यूज़ करते हो Y two nine three Adda twenty four seven के एप्लीकेशन पे, वहाँ पे आपको इसमें मैक्सिमम डिस्काउंट सेवेंटी एट, अठहत्तर परसेंट का डिस्काउंट मिलता है और मिनिमम प्राइस में ये बैच आपको मिल जाएगा लगभग पच्चीस सौ छब्बीस सौ में, जिसमें आपको टेक्निकल नॉन टेक्निकल सब कुछ मिल जाएगा। ठीक है, चलिए तो डिस्कशन करते हैं स्टार्ट। बात करते हैं सबसे पहले आपके सब्जेक्ट की स्टार्टिंग डेट जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हो, फोर्टीन्थ ऑफ जनवरी, चौदह जनवरी से ये बैच स्टार्ट हो रहा है। इसमें क्लासेज जो स्टार्टिंग में आपकी लगेंगी फ्लूइड मैकेनिक्स की और इन्वायरमेंट की, ये दोनों क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। इन्वायरमेंट मैं आपको पढ़ाऊंगा, फ्लूइड मैकेनिक्स आपको राहुल सर पढ़ाएंगे इस बैच में, राइट। साथ ही साथ आगे देखेंगे आप ये सत्रह जनवरी, सत्रह जनवरी से इसमें हिस्ट्री की क्लासेस भी आपको मिलने लगेंगी। और, और आगे बढ़े अगर चौबीस जनवरी, तो चौबीस जनवरी से रीजनिंग की क्लासेस भी आपको मिलेंगी। जैसे जैसे सब्जेक्ट कंप्लीट होते जाएंगे उसके बाद दूसरी सब्जेक्ट की क्लासेस, हिस्ट्री के बाद आपको ज्योग्राफी की क्लासेस, ज्योग्राफी के बाद आपको इस तरीके से इकोनॉमिक्स की क्लासेस और रीजनिंग की क्लासेस बहुत ज़्यादा आपको मिल रही हैं गाइस। यहाँ पे चौबीस क्लासेस लगाई गई हैं। चूँकि आपको पता है कि रीजनिंग का वेटेज SSC JE में बहुत ज़्यादा होता है, इसलिए यहाँ पे रीजनिंग क्लासेस हमने ज़्यादा रखी हैं। साथ ही साथ यहाँ पे इन्वायरमेंट के बाद सर्वेइंग और इस तरीके से बारी बारी से सारे सब्जेक्ट। इधर आपका देखिए आरसीसी पैरेलली स्टार्ट हो गया, इधर आरसीसी मैं आपको पढ़ाऊंगा। और नो डाउट आप बात मानिए कि जितने भी JE और एई लेवल के जितने भी एग्जामिनेशन होते हैं, इस फाउंडेशन बैच में अगर आपने आरसीसी या किसी भी सब्जेक्ट को अगर कायदे से पढ़ा तो वो सभी एग्जामिनेशन के आपके क्वेश्चंस हो जाएंगे, चाहे थियोरेटिकल हो चाहे न्यूमेरिकल क्वेश्चंस हो, किसी भी टाइप के क्वेश्चंस हो। तो गाइज यहाँ पे आपको डिटेल्ड स्टडी, डिटेल पूरा का पूरा प्लान बता रहा हूँ इसीलिए ताकि आपसे कुछ भी मिस ना हो। इसके बाद सॉइल मैकेनिक्स, और हाँ इसकी पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा, टेलीग्राम ग्रुप पे भी शेयर कर दूंगा, यहाँ भी आपको एप्लीकेशन पे भी मिल जाएगा, अड्डा 24/7 के एप्लीकेशन पे भी, Telegram group civil by Rajat sir है उस पर भी शेयर कर दूंगा आप सभी लोगों को, तो उसके लिए आपको वरी नहीं होने की ज़रूरत है, ठीक है। पॉलिटी की क्लासेस हैं इसमें, पॉलिटी आपको मिल रही हैं, ठीक है। और उसके बाद सॉइल मैकेनिक्स के बाद हाईवे इंजीनियरिंग, साथ साथ में सीपीएम एंड पर्ट की क्लासेस भी चल रही हैं, सीपीएम एंड पर्ट की क्लासेस भी हैं इसमें, स्टील स्ट्रक्चर की क्लासेस हैं, building material and construction, hydrology and SOM strength of material, right. तो गाइज ये सारी की सारी क्लासेस आप देख सकते हैं। एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग की क्लासेस हैं, रेलवे इंजीनियरिंग की क्लासेस हैं, सोम की क्लासेस इधर पैरेलल चल रही हैं। तो इस तरीके से ये बैच, अगर मैं सही मायनों में बात करूं कि किस डेट पे फिनिश हो रहा है सर एंड किस डेट पे हो रहा है, तो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है क्लियरली सेवनटीन्थ ऑफ मई, सत्रह मई को ये बैच पूरी तरीके से कंप्लीट हो रहा है, राइट। तो ये पूरा का पूरा प्लान था। इस प्लान के मुताबिक आप लोग अपनी प्रिपरेशन जो है वो स्टार्ट रख सकते हो, पढ़ सकते हो। इसमें जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है मैंने आपको दिखाया, इसको नोट डाउन कर लीजिए। और जो जो इसेंशियल पार्ट है, जैसे टेक्निकल की बात करें, नॉन टेक्निकल की, इनफैक्ट फोकस्ड बैच रहेगा SSC JE के लिए। अगर आपका Target SSC JE का एग्जामिनेशन है तो आपको ये बैच ज्वाइन करके अपनी क्लासेस को स्टार्ट करना चाहिए, राइट। तो इसीलिए बोल रहा हूँ, जितने भी बच्चे हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं उन सबको लास्ट में मैं यही कहना चाहूँगा कि जो लोग अभी भी ज्वाइन नहीं किए हैं इस फाउंडेशन बैच को ज्वाइन कर सकते हैं। इफेक्टिव लर्निंग, इफेक्टिव स्टडी के लिए प्रॉपर गाइडेंस, टेक्निकल की पूरी की पूरी टीम अड्डा के आपके साथ है, नॉन टेक्निकल की टीम है, और अब तो टीम बहुत बड़ी भी हो चुकी है, आप सभी को पता भी चला होगा। तो डेफिनेटली आपको बहुत सारा कंटेंट यूट्यूब पे भी मिलने वाला है, बहुत सारा कंटेंट पेड बैच में भी मिलने वाला है। यूट्यूब पे जो सिस्टमेटिक क्लासेस चल रही हैं, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपको करनी है, क्वेश्चंस में आपको न्यूमेरिकल और थ्योरेटिकल दोनों टाइप के क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करने हैं अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हो JE एग्जामिनेशन की, राइट। दूसरी बात बहुत इंपॉर्टेंट है गाइज, यहाँ पे जितने भी डिप्लोमा होल्डर स्टूडेंट हैं, जितने भी बच्चे हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, जिन्होंने डिप्लोमा करा हुआ है, जिन्होंने बीटेक करा हुआ है, उन सभी को एक बात बताऊं कि अगर आप एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन को टारगेट कर रहे हो, एग्जामिनेशन के सिलेबस से एक बार गो थ्रू नहीं हो रहे हो, तो आपके लिए वहाँ पे प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन क्रिएट होने लगती है आगे जाके। तो सबसे पहले जैसे आपने बहुत सारे बच्चों ने अभी प्रिपरेशन स्टार्ट करी होगी, या फिर उनका पूरा का पूरा जो है सब्जेक्ट में मिसकंसेप्शन होगा कि यहाँ पे मुझे ये पढ़ना था, ये नहीं पढ़ पाया, यहाँ ये पढ़ना था, ये नहीं पढ़ पाया।
उस उस पर्टिकुलर टाइम पे आप क्या कर सकते हो, उस पर्टिकुलर टाइम पे बस केवल एक चीज़, आपको सबसे पहले ये क्लियर करना है कि मुझे एग्जामिनेशन कौन सा क्रैक करना है, उस एग्जामिनेशन पर फोकस करिए। दूसरी चीज़ आती है उस एग्जामिनेशन का सिलेबस एक बार देखिए, स्टार्ट करने से पहले, प्रिपरेशन स्टार्ट करने से पहले सिलेबस को देखिए। सिलेबस देखने से आधा सरदर्द तो वहीं ख़त्म हो जाता है आपका, आपको पता चल जाता है कि इतना इतना ये ये मुझे पढ़ना है, है ना। कुछ सिलेबस ऐसे भी होते हैं जिसमें आपका सरदर्द बढ़ जाता है, जैसे कि एग्जांपल के तौर पे बात करूं D triple S B, J S S C, J E का एग्जामिनेशन जो है, नो डाउट उसमें बहुत कुछ पढ़ना पड़ता है स्टूडेंट को और टाइम कम मिलता है, तो उसमें इस, जैसा इस बार से किया है डी ट्रिपल एस बी ने। लेकिन बहरहाल यहाँ पे बात हो रही है SSC JE की। SSC JE का क्लीन फंडा है, सदियों से चलता आ रहा है एग्जामिनेशन, पैटर्न यही रहने वाला है। आपको टेक्निकल के 100 क्वेश्चंस और 50-50 क्वेश्चंस में दो सेगमेंट, जिसमें रीजनिंग के 50 क्वेश्चंस और जीके जीएस करंट अफेयर वगैरह सब कुछ 50 में रहेगा। तो 200 नंबर का आपका प्री का एग्जामिनेशन होने वाला है। ऑल द बेस्ट गाइज, पढ़ाई करिए, जो भी आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन है उनको अच्छे से दें आप लोग। उन एग्जामिनेशन में बहुत सारे बच्चों के एग्जामिनेशन अभी रिसेंट एग्जामिनेशन है, like UP triple S C JE और यूपीपीएससी एई के एग्जामिनेशन भी होंगे। बहुत सारे बच्चों के दिमाग में कसमस है, कसमकस है कि एग्जामिनेशन सर होंगे कि नहीं होंगे, है ना। ये भी बच्चों का बहुत सारा क्वेश्चन आ रहा था, काफ़ी व्हाट्सएप पे आ रहे थे, काफ़ी टेलीग्राम ग्रुप्स में आ रहे थे। मैं यहाँ पे क्लियर करना चाहूँगा कि जो भी बच्चे ये पूछ रहे हैं कि एग्जामिनेशन होगा कि नहीं होगा, जब तक किसी भी एग्जामिनेशन की, चाहे बात करूँ गेट के एग्जामिनेशन की, किसी भी एग्जामिनेशन की जब तक आपको क्लियर कट नोटिस नहीं आती है कि ये एग्जामिनेशन पोस्टपोन्ड हो गया, तो अपने दिमाग में आधा परसेंट या एक परसेंट भी, हल्का सा भी ये नहीं सोचना है कि वो एग्जामिनेशन नहीं होगा, प्रिपरेशन नहीं है। कई बच्चे ऐसा सोचते हैं कि नहीं पढ़ पाया, थोड़ा सा टल जाता तो अच्छा होता। जब तक कुछ नहीं क्लियर आया है तब तक तो आपको मान के चलना है कि एग्जामिनेशन होगा। और अचानक से जब एडमिट कार्ड आ जाते हैं तो आप सोचने लगते हो अब क्या करें, अब तो जाना पड़ेगा, ऐसा वैसा, तो उसमें और भी एग्जामिनेशन आपके ख़राब हो जाते हैं। कोविड की सिचुएशन है, इलेक्शन हो रहे हैं, आचार संहिता लागू है, उसके बावजूद भी गवर्नमेंट एग्जामिनेशन कंडक्ट करा सकती है। इसके लिए आप लोग मन में एक परसेंट का भी डाउट ना रखें, ठीक है। Thank you so much guys, end करता हूँ इस वीडियो को। जिन बच्चों को भी ये पर्टिकुलर बैच ज्वाइन करना हो ज्वाइन कर सकते हैं। फाउंडेशन बैच SSC JE का है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से भी ज्वाइन कर सकते हो। एप्लीकेशन अड्डा 24/7 का डाउनलोड करके अपनी जीमेल एड्रेस से लॉगिन करके वहां सर्च करोगे फाउंडेशन बैच, यही आपको पोस्टर दिखाई देगा। नीचे यहाँ पे दिखा हुआ मिलेगा जनवरी 14, 14 जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, ठीक है, यानी कि दो दिनों बाद से। Thank you so much.